आइए और जानकारी लेते हैं जो यूजीसी पे धरना प्रदर्शन कर रहे हैं प्रोफेसर्स हैं और हमारे बीच में एक प्रोफेसर और हैं। ये आप देख रहे हैं कि इस हालत के अंदर जब दुख होता है तो बड़ी विडम्बना होती है कि इस हालत में यहाँ यूजीसी पे चलकर आए हैं, जो विश्वविद्यालय अनुदान आयोग है यहाँ चलकर आए हैं। सर आपका नाम?
मैं डॉक्टर केदार कुमार मंडल हूँ, president academic forum for social justice, Delhi university.
Doctor साहब आप किस कॉलेज में पढ़ा रहे हैं?
मैं दयाल सिंह कॉलेज मॉर्निंग में पढ़ाता हूँ।
दयाल सिंह कॉलेज के अंदर।
जी।
तो आपकी क्या मांग है, किन मांगों को लेकर आप यहाँ यूजीसी पे आए हैं सर?
देखिए, ये गवर्नमेंट है, चाहे वो पुरानी भी गवर्नमेंट पहले की भी रही हो और ये वर्तमान गवर्नमेंट, कोई भी जो है SC ST OBCs को और माइनॉरिटीज़ को ध्यान में रख करके कोई Policy नहीं बनाई जा रही है। तात्कालिक जो मांग है वह यह है कि रोस्टर जो 200 पॉइंट रोस्टर होता है उसको पहले यूजीसी ने 2006 में बनाया था, अब उस रोस्टर को बदला जा रहा है और अब कहा जा रहा है कि डिपार्टमेंट वाइज रोस्टर बनाया जाएगा।
जी।
अगर डिपार्टमेंट वाइज रोस्टर बनाया जाता है और 13 पॉइंट रोस्टर बनाया जाता है तो उससे SC ST OBCs को बहुत घाटा होने जा रहा है। तो हम उसके विरोध में यहाँ पर आए हैं कि हमें 200 पॉइंट रोस्टर चाहिए।
मंडल साहब, ये देखा गया है कि जब कोई ऐसा मुहिम आती है या इस तरीके के रोस्टर वगैरह बनाया जाता है तो कुछ आप जैसे डॉक्टर्स को बुलाया जाता है, जो सब्जेक्ट ज्ञाता उनको बुलाया जाता है कि भाई हम इसमें इस तरीके का संशोधन करने जा रहे हैं।
जी। जी।
क्या आपको पहले ये काम करने से पहले आपको बुलाया गया, आपके विचार विमर्श हुआ?
नहीं, देखिए, हम लोगों को कभी भी बुलाया नहीं गया। गवर्नमेंट क्या करती है हम लोगों से कोई परामर्श नहीं लेती है। ये जो सरकार ने निर्णय ली है वह ऑनरेबल कोर्ट जो इलाहाबाद का है उसके जजमेंट के आधार पर ली है। मैं चाहता हूं कि गवर्नमेंट जो है इसके प्रति खास करके इस रोस्टर को लेकर के सुप्रीम कोर्ट में जाए और इसको चैलेंज करे, गवर्नमेंट एक पार्टी बने, तब हम मानेंगे कि गवर्नमेंट सबका विकास और सबका साथ चाहती है।
मंडल जी, देखा गया है कि जो सरकार को कुछ अपने आप निर्णय लेने होते हैं या अपने आप निर्णय लेने चाहिए, वो तुरंत सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं और सुप्रीम कोर्ट में एक छोटी से छोटी पिटीशन लेकर डाल देते हैं कि वो वहाँ लंबी चला जाता है केस और उसकी सुनवाई नहीं होती है।
जी। देखिए, कोर्ट, ये सारी समस्याएं कोर्ट से डिसाइड नहीं होनी चाहिए, कोर्ट में जाने की ज़रूरत नहीं है। ये सरकार की मंशा की बात है, है ना। सुप्रीम कोर्ट सबसे बड़ा कोर्ट होता है इस देश का, है ना। तो मैं ये कहना चाहता हूँ गवर्नमेंट निर्णय ले और बोले कि हम दे रहे हैं 200 पॉइंट रोस्टर, उसमें बैकलॉग दे रहे हैं। आश्चर्य इस बात की है कि जब हम लोगों ने बैकलॉग की मांग की तो ये रोस्टर की समस्या क्रिएट किया गया है। यह एक साजिशन एक क्रिएट की गई समस्या है।
बैकलॉग अगर बनाया जाएगा SC ST OBC के लिए तो बहुत बड़ी सीट SC ST OBC की बनेगी। तो इस मुद्दे के आने के बाद बैकलॉग की जो समस्या है, जो हमारी मांग है, वो बैकफुट पे चला गया है। एक नई समस्या साजिशन क्रिएट कर दी गई है, जो मैं ऐसा मानता हूँ।
मंडल जी, आपने देखा कि कभी वो मुस्लिमों को टारगेट करती है सरकार, कभी दलितों को टारगेट करती है, अब वो तीसरा नंबर शायद आने वाला है, बैकवर्ड के लोगों को ही आने वाला है, मेरा मानना है
नहीं, देखिए, जी नहीं, आपका मानना है बिल्कुल सही है। ये टारगेट करने की जो परंपरा है भारतीय Politics में, वो आज नहीं और इस गवर्नमेंट से नहीं बल्कि पहले से हो रही है।
जी।
हाँ, पहले बहुत इस तरह से होती थी कि जनता को पता नहीं चलता था। ये गवर्नमेंट तो पिछले 4 साल से बनी है, लेकिन इस गवर्नमेंट में बहुत से ऐसे डिसीजन लिए गए जो टोटली इनके against चले गए हैं SC ST OBC के। तो मैं इसलिए कहना चाहता हूं कि कोई भी गवर्नमेंट रही हो भारत में, वो SC ST OBC के लिए कोई फ़ायदेमंद की गवर्नमेंट नहीं रही है।
मंडल जी, मैं फिर <clears throat> एक तरफ ये कहा जाता है कि जो यहाँ के टीचर्स हैं, यहाँ के प्रोफेसर हैं, वो भारत के विधाता होते हैं, भारत को बनाने में उनका अहम रोल होता है और उनको गुरु का दर्जा दिया जाता है।
जी
लेकिन आज आप जैसे गुरु रोड पर आके अपनी मांगें कर रहे हैं, तो आप क्या कहेंगे इसमें?
नहीं, ये ट्रेजेडी है, ये बहुत बड़ी ट्रेजेडी है और सिचुएशन कॉमेडी में बदलता चला जा रहा है। शिक्षक जिनका काम है पढ़ाना, क्लास लेना, वह आज रोड पे है। खास करके पूरी शिक्षक कम्युनिटी आज पूरी तरह से प्रभावित है सरकार के फैसलों से, इसलिए हमारे गुस्सा जो है सड़कों पर उतर रहा है।
सर, एक तरफ वो एजुकेशन की बात करें तो हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी कहते हैं भाई एजुकेशन में कुछ नहीं रखा, पकौड़े का भी एक व्यापार है। आज बीटेक डॉक्टर से जो ये पकौड़े बनाएंगे तो वो बेचेंगे कहाँ?
देखिए, मुझे हंसी आती है इस बात को लेकर के, पकोड़े भी अगर व्यापार है तो भीख मांगना भी एक व्यापार घोषित कर दिया जाना चाहिए जी।
जी।
तो पकोड़े से अगर आमदनी हो रहा है तो समझना चाहिए कि पूरी जनता देश की जो है वो कोई ना कोई किसी न किसी काम को कर ही रहा है, भिखमंगे भी भीख मांग रहा है, तो फिर अनएम्प्लॉयमेंट की कोई समस्या देश में है ही नहीं। तो सवाल यह उठता है कि सरकार इसको अनएम्प्लॉयमेंट मानती है या एम्प्लॉयमेंट मानती है। सरकार कहती है पकोड़े बेचने वाले भी लोग जो हैं वह जॉब में हैं, उनको जॉब समझा जाना चाहिए, वह भी उत्पादन कर रही है। तो फिर इस तरह से आप जो है सारे इंस्टीट्यूशन को बंद कर दीजिए, है ना, और लोगों को पकौड़े ही बेचने दीजिए, है ना, लोगों को टायर और जो है खेती करने दीजिए, मजदूरी और ठेला चलाने दीजिए। क्या ज़रूरत है सारे इंस्टीट्यूशंस की? आप Home मिनिस्ट्री बंद कर दीजिए, वहाँ अपॉइंटमेंट मत कीजिए, डिफेंस बंद कर दीजिए, सारे लोग पकौड़े ही बेचे।
इसी से देश का विकास हो जाएगा।
एक तरफ ये लोग कहते हैं कि हम चांद पे आसमान पे घर बनाएंगे, रिसर्च कर रहे हैं, और एक तरफ यही सरकारें गौमूत्र और गौ के गोबर में सिमट के रह गई। आप जैसे डॉक्टर मतलब रिसर्च कर रहे हैं कि हम भारत को आगे कैसे ले जाएं, लेकिन ये लोग अब गौमूत्र और गौ के गोबर में ही विश्वास रखते हैं।
देखिए, मैं इस पर क्या बोलूं, आश्चर्य इस बात का है कि हमें <coughs> तर्क के आधार पर, डिबेट के आधार पर चीज़ों को आगे बढ़ाना चाहिए।
जी।
देश तर्कशील बनेगा तो फिर वैज्ञानिक बनेगा और वैज्ञानिक डेवलपमेंट होगा। गाय, गोबर और गोमूत्र ये तो एक सोजिशन साजिश के तहत लाया गया है ना, SC ST OBC को दिग्भ्रमित करने के लिए। और कुछ कहना चाहते हैं? Thank you.